कोई रिष्टा मजबूत तभी बनता है जब रिष्टा बनाने वाले लोगों के बीच प्रेंट विश्वास और द्रिड़ता हो अक्सर हमें ऐसे व्यक्ति की तलाश रहती है जिससे हमारा रिष्टा लंबे समय तक चलें जोतिश इस मामले में हमारी मदद करता है जोतिश शास्त्र के अनुसार दो लोगों की बीच संगता या अनुकूलता कुछ निश्चित नियमों के आधार पर जानी जा सकती है इसी सिध्धान्त का उपयोग कर हम जल और प्रित्वी तत्व की राशी व्रिष्चिक और मकर के बीच की अनुकूलता जानने का प्रयास करेंगे व्रिष्चिक मकर लव कमपेटेबिलिटी व्रिष्चिक मकर आसानी से प्रेम में नहीं पढ़ते और नहीं उनके बीच कोई इस्टेंट अट्रेक्शन होता है जो हम आमतोर पर अन्य राशियों में देखते हैं उनका प्यार दोस्ती की नीम पर बनता है आईए इन जल और प्रिथ्वी तत्व राशियों के बारे में कुछ अधिक जानें सरल्ता और मजबूत संकल्प इस जोडी का मूल मंत्र होता है यह व्रिष्चिक और मकर दोनों को अपनी पर्सनल लाइफ के लिए पर्याप समय देता है जल और प्रिथ्वी तत्व की इन दोनों राशियों के नेचर के आधार पर ही समझें तो प्रिथ्वी और जल एक दूसरे के पूरक है आप प्रिथ्वी के बिना जल और जल के बिना जीवन की कलपना नहीं कर सकते इस रिष्टे को ज़रूरत है सिर्फ सही चिंगारी की जो समय के साथ इनके रिष्टों में भड़कती है पीस्पुल और प्राक्टिकल मकर आनंद के लिए इमोशन वरिष्चिक के लिए एक आइडियल कपल का निर्मान करते हैं वरिष्चिक मकर संबंधों के फाइदे आएए इनके संबंधों के बारे में हम कुछ अधिक जाने वरिष्चिक अपनी सरलता से मकर को आकरशित करते हैं इस तरह से वे मकर के दिल और दिमाग को सपष्ट रूप से देख सकते हैं मकर भी वरिष्चिक की ओर उनके इन गुनों के चलते आकरशित होते हैं दोनों एक दूसरे को बहतर जीवन देने के लिए उनका सपोर्ट करते हैं। उनमें से प्रत्येक अपनी समझ और उद्देश के कारण दूसरे की पसंद और डिसीजन पर भरोसा करते हैं। व्रिष्चिक और मकर परिवार और दोस्तों के लिए अट्रेक्टिव समबंध हैं। इसलिए वे जरूरत के समय में इमानदारी से सपोर्ट करते हैं। व्रिष्चिक मकर समबंधों के नुशान। व्रिष्चिक मकर के संबंधों का दूसरा पहलू उनकी प्रतिकूलताएं दिखाने का काम करता है मकर और व्रिष्चिक दोनों पर एफेक्शनिस्ट हैं और उनका लेवल भी अलग-अलग है आईए जानते हैं इससे उनके रिष्टे पर क्या प्रभाव पड़ता है हर स्थिती में खुद को सही साबित करने की सोच व्रिष्चिक और मकर दोनों में होते हैं लेकिन उनके बीच की लाजिकल वार को रोप पाना बेहग मुश्किल काम होता है हालांकि इस रिष्टे में जगडे कम से कम होते हैं लेकिन फिर भी वे अपने स्वभाव के कारण अपने रिष्टे बिगार सकते हैं उनके बिजी शेड्यूस भी उनकी पर्सनल लाइफ में इमोशन प्रॉब्लम्स पैदा कर सकती है क्योंकि उन्हें एक दूसरे से पर्याप्त प्यार नहीं मिल रहा होता है व्रिष्चिक मकर मेरिच कमपेटेबिलिटी व्रिष्चिक और मकर के बीच एक इमोशनल बॉन्डिंग होती है इसी के साथ दोनों की मेंटेलिटी भी एक समान होती है जिससे उनकी मेरिड लाइफ में एक रूपता आती है आईए व्रिष्चिक और मकर की मैरिड लाइफ के बारे में कुछ अधिक जाने व्रिष्चिक और मकर बड़ी ही सावधानी पूर्वक शादी की प्लानिंग करते हैं अपने बिजी शेड्यूल के बावजूद भी वे हमेशा अपने और अपने पार्टनर के लिए कुछ आराम दायक समय निकाल ही लेते हैं दोनों को घर पर एक शांदार शाम बिताने, विदेशी खाने का आनंद लेने और एक साथ क्वालिटी टाइन बिताना पसंद होता है ऐसे आयोजन उनके रिष्टों को हमेशा ताजा बनाए रखते हैं वे दोनों बच्चों से प्यार करते हैं और पैरिंट्स के रूप में आइडियल हो सकते हैं मकर वह है जो बच्चों के लिए बेस्ट स्कूल सिलेक्ट करता है और दूसरी एजुकेशनल एक्टिविटी की प्लानिंग करता है वृष्चिक मकर सेक्सूल रिलेशनशिप वृष्चिक मकर के बीच फिजिकल रिलेशन एक कोमल और इमोशन संबंध है सेक्सूल रिलेशनशिप के दौरान दोनों ही एक अध्गुत तरह के आनंद और सेटिसफेक्शन का अनुभव करते हैं उनकी फिलिंग्स वास्तव में गहरी होती हैं और वे एक दूसरे से इमोशनली अटैच होते हैं प्रित्वी तत्व की मकर राशी साथ होने पर वृष्चिक अपनी फिजिकल नीड्स को आसानी से पूरा कर सकते हैं हाला की बहुत इमोशन नहीं होने के करण उनकी सेक्सुलिटी कमजोर पड़ सकती है उन्हें अन्य किसी भी चीज से ज्यादा मजा सेक्सुल एक्टिविटी में आता हैं लेकिन जल्द ही उन्हें एहसास होता है कि इमोशनली कनेक्ट करने के लिए भी फिजिकल रिलेशन से बहतर भी कुछ और है फिजिकल प्लेजर लेने और पूरी तरह से संतुष्ठ होने के लिए भी दोनों पक्षों को एक दूसरे के समर्थन की जरूरत होती है मकर सेक्स एक्टिविटीज को लेकर थोड़े रिजर्व होते हैं लेकिन व्रिष्चिक के सपोर्ट से उनमें धीरे धीरे रुमास पैदा होने लगता है कुल मिलाकर कम शब्दों में कहें तो व्रिष्चिक और मकर दोनों ही एक दूसरे के लिए जीवन के लगभग हर क्षेतर में बहतर नज़र आते हैं फिर भी उन्हें खुद को और अपने पार्टनर को लेकर कुछ भ्रम की स्थितियों का सामना करना पड़ सकता है हालांकि यदिवे दोनों अपने रिष्टों के प्रती अधिक सजग रहें तो उन्हें इन छोटी मोटी परिशानियों को खत्म करने में भी परिशानी नहीं होगी कोई रिष्टा मजबूत तभी बनता है जब रिष्टा बनाने वाले लोगों के बीच प्रेंट, विश्वास और द्रिड़ता हो अक्सर हमें ऐसे व्यक्ती की तलाश रहती है जिससे हमारा रिष्टा लंबे समय तक चले जोतिश इस मामले में हमारी मदद करता है जोतिश शास्त्र के अनुसार दो लोगों की बीच संगत्ता या अनुकूलता कुछ निश्चित नियमों के आधार पर जानी जा सकती है इसी सिध्धान्त का उपियोग कर हम जल और प्रित्वी तक्व की राशी व्रिष्चिक और मकर के बीच की अनुकूलता जानने का प्रयास करेंगे प्रिय दोस्तों अगर आपको यह वीडियो पसंद आया तो कृपिया ओनलाइन रेटिंग चैनल को सब्सक्राइब करें लाइक करें और अपने दोस्तों को शेर करें